नमस्कार, Des Ki Baat में हाजिर हैं। पहले बात उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश सरकार ने UPPCS परीक्षा स्थगित की, अब July में होगी ये परीक्षा। उत्तर प्रदेश में 17 मार्च को होनी थी यूपीपीसीएस की ये परीक्षा। गौरतलब है सरकार इस मामले में सख्ती से कार्य कर रही है। कल ही हमने देखा था प्रदेश पुलिस परीक्षा में छह लोगों को गिरफ्तार किया गया था लीक मामले में। आइए सीधे चलते हैं अपने सहयोगी रणवीर सिंह के पास। रणवीर, ये बहुत महत्वपूर्ण है जो ये कदम उठाना पड़ा, काफी विचार मंथन के बाद सरकार ने कदम उठाया होगा।
देखिए, हाल फिलहाल में दो परीक्षाएँ यूपी में बड़ी परीक्षाएँ हुई और दोनों परीक्षाओं को पेपर लीक की वजह से रद्द करना पड़ा। पहली परीक्षा थी पुलिस भर्ती की, जिसमें 60,244 पदों के लिए 48 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया था। परीक्षा हुई, पेपर लीक हुआ। और इसके अलावा आर ओ आर ओ की परीक्षा, इन दोनों ही परीक्षाओं में पेपर लीक के आरोप लगे और जांच हुई तो आरोप सही पाए गए। इसके बाद यूपी सरकार ने परीक्षा को रद्द कर दिया। अब 17 मार्च को यूपी पीसीएस की एग्जाम की परीक्षा थी। 220 पदों के लिए करीब पौने छः लाख अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा था और ये परीक्षा भी माना जा रहा था कि सरकार के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती होगी। लेकिन हाल फिलहाल में दो बड़ी परीक्षाओं का पेपर लीक होने के बाद लगातार जांच चल रही है कि आखिर इस पेपर लीक के पीछे कौन-कौन लोग शामिल हो सकते हैं। और शायद इसी वजह से, हालांकि सरकार ने ऑफिशियली पेपर रद्द कर या पोस्टपोन करने के पीछे कोई कारण नहीं बताया, लेकिन फिलहाल कहा है अपरिहार्य कारणों से, क्योंकि एसटीएफ जांच कर रही है पुलिस भर्ती परीक्षा के मामले में भी और आरओ एआरओ की परीक्षा में भी। कई गिरफ्तारियां हुई हैं। कल छः गिरफ्तारी हुई थी, उसके पहले भरतपुर, आगरा, मथुरा, प्रतापगढ़, बलिया, इन जिलों से भी गिरफ्तारियां हुई थी। कई लोगों को हिरासत में लिया गया। तो सरकार फिलहाल ये जानना चाहती है कि अलग-अलग जो पेपर्स हो रहे हैं उन पेपर्स के लीक के पीछे कौन लोग हैं और शायद यही वजह है कि यूपी पीसीएस की परीक्षा को भी फिलहाल सरकार ने पोस्टपोन कर दिया है। 17 मार्च को होने वाली जो परीक्षा है, अब सरकार ने कहा है कि July के महीने में कराया जाएगा। तब तक लोकसभा के चुनाव भी खत्म हो जाएंगे और तब तक संभव है कि एसटीएफ को वो मूल कारण पता चल जाएगा जिस कारण की वजह से जो लगातार परीक्षाएं हैं उनके पेपर्स लीक हो रहे हैं। तो फिलहाल सरकार ने ये फैसला कर लिया है कि यूपी पीसीएस की परीक्षा जो 17 मार्च को होनी थी वो July महीने में होगी, यानी पौने छः लाख अभ्यर्थियों को फिलहाल कुछ महीने और इंतज़ार करना पड़ेगा प्री का पेपर देने में। फिर प्री का पेपर होने के बाद मेंस का होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसके बाद रिजल्ट आएगा। तो जाहिर है कि पोस्टपोन होने की वजह से अब ये जो रिज़ल्ट है इसमें भी देरी होगी, लेकिन फ़िलहाल सरकार ये सुनिश्चित करना चाहती है कि किसी भी तरह से पेपर लीक यूपीपीसीएस में ना हो और शायद यही वजह है कि 17 मार्च की परीक्षा को फ़िलहाल पोस्टपोन कर दिया गया। जी।
बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये परीक्षा अपने आप में इतनी प्रशासनिक महत्वपूर्ण सेवाएं हैं, इसमें इस तरह का कदम सरकार ने विचार मंथन के बाद ही उठाया होगा। बहरहाल आगे बढ़ते हैं Des Ki Baat में, और ये वो खबर हम दिखाने जा रहे हैं जिससे पहले हम कार्यक्रम शुरुआत करना चाह रहे थे, महिला सुरक्षा से जुड़ी हुई, जो हमारे सामने एक ज्वलंत मसला बना हुआ है। महिला दिवस से एक दिन पहले गौर एक ऐसे मामले पे जो प्रशासन, कानून व्यवस्था, समाज के रुख पर सवाल खड़े करता है। उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले की रहने वाली दो लड़कियों के साथ सामूहिक बलात्कार के बाद आरोपियों ने उनका वीडियो बनाया था। लड़कियों के शव पेड़ से लटके मिले। कहा गया इन्होंने आत्महत्या कर ली। अब एक हफ्ते बाद पीड़ित पिता ने, एक जो पिता थे उन्होंने फंदा लगाकर आत्महत्या कर, कर जान दे दी। कहा जा रहा है कि समझौते का दबाव बनाया जा रहा था। आगे बढ़ने से पहले रिपोर्ट देख लेते हैं। पहले
पहले दो बहनों की मौत और अब पिता की। हमीरपुर की त्रासदी बड़ी होती जा रही है।
उसको नाम प्रीति अंजलि
परिवार ने दोनों बहनों से दुष्कर्म की शिकायत की थी। बताया गया कि परिवार घाटमपुर में ईंट भट्टे में मजदूरी करता था। वहीं ठेकेदार राम स्वरूप के बेटे रज्जू और भांजे संजू ने दोनों को शराब पिलाई, सामूहिक दुष्कर्म किया और उसका वीडियो भी बना लिया। आहत किशोरियों ने 28 फरवरी को ईंट भट्टे के पास एक पेड़ पर फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। कानपुर की घाटमपुर पुलिस ने आनन फानन में मुकदमा तो दर्ज कर लिया और तीनों आरोपियों रामस्वरूप, रज्जू और संजू को गिरफ्तार कर जेल भी भेज दिया, लेकिन अब पिता ने भी आत्महत्या कर ली। ग्रामीणों में चर्चा है कि आरोपी भट्टा संचालकों की ओर से समझौते का दबाव बनाया जा रहा था।
कल 6 मार्च 2024 को जनपद हमीरपुर के थाना सिसोला क्षेत्र में एक व्यक्ति राकेश निषाद, जिनकी उम्र करीबन 50 वर्ष है, की मृत्यु हो जाने की सूचना प्राप्त हुई थी। तत्काल मौके पर एसएचओ और सीओ द्वारा पहुंचा गया। परिवारजनों से तहरीर प्राप्त करके इसमें उचित वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
बताते हैं कि बीते सोमवार को घाटमपुर से आई एक महिला ने भी पीड़ित परिवार को धमकी दी थी। पीड़ित पिता ने गांव से डेढ़ किलोमीटर दूर नाले के पास बबूल के पेड़ पर फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली।
तो धमकी दी ने राम रूप में ना तो मारने के लिए कहे तुम्हारे पापा को भी मारेंगे। हमारा पापा के पता नहीं था सर का क्या हो गया, क्या मार मार के टांग गई हो, पता नहीं हमको भी।
सूचना पर सीओ श्रेयस त्रिपाठी ने घटनास्थल की जांच की। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम कराया। गुरुवार दोपहर गांव खैर डेरा में पुलिस की मौजूदगी में अंतिम संस्कार हुआ। गांव में भय का माहौल है। भट्टे में मजदूर ले जाने वाले ठेकेदार के जेल जाने के बाद पत्नी डरी हुई है।
पाँच छः दिन पहले इनके साथ एक अप्रिय घटना घटी थी। इनकी बच्चियों का वहाँ ईंट भट्टे में रेप वेप होके हुआ था, जो ठेकेदार लेके गया था। तो उसी में वो लोग जेल चले गए। तो उसकी पत्नी के द्वारा हमें सुनने में आया है, उसके बच्चे परिवार गांव में चर्चा हो रही थी। हम हमसे भी वो लड़का बोल बोला था एक दिन कि उनकी पत्नी धमक दे रही है कि ये अपना केस वापस ले लो, नहीं मैं तुम्हें छिहत्तर तिहत्तर में फंसा के जेल भेज दूंगी।
मृतक के बेटे की तहरीर पर आज मुकदमा दर्ज किया गया। वहीं सिलोलर थाना प्रभारी को इस मामले में लापरवाही पर लाइन हाजिर कर दिया गया है।
और इस अधिक जानकारी के लिए रणवीर हमारे साथ बने हुए। रणवीर, आपकी रिपोर्ट देखिए, बहुत बहुत ही मार्मिक है। आ, ये इस समय में पुलिस कार्रवाई करती हुई नज़र तो आती है, लाइन हाजिर की भी बात आपने कह दी है, लेकिन जब गरीबी होती है उस पर दबाव जब झेलना पड़ता है वो बहुत मुश्किल है। ऐसे में आ, क्या हो सकता है, किस तरह से मदद हो सकती है इस परिवार की, या क्या आगे की राह नज़र आ रही है?
और देखिए, ये मामला है कानपुर के घाटमपुर इलाके का, जहां पर एक ईंट भट्टे में ये परिवार नौकरी करता था। दो चचेरी बहनें भी परिवार के साथ मजदूरी करती थी, जिनमें एक की उम्र थी 16 और दूसरे की 14, और ये रहने वाले हमीरपुर ज़िले के थे। ईंट भट्टे पे आमतौर पे जो काम करते हैं वो बिल्कुल गरीब परिवार होते हैं और मजबूरी में वहाँ पे काम करते हैं। इनके साथ दोनों लड़कियों के साथ गैंगरेप हुआ। गैंगरेप के बाद ये लड़कियाँ अपने घर चली गईं, पुलिस में शिकायत दी, एफआईआर हुई, लेकिन वीडियो सोशल मीडिया या बाहर जाने के डर से इन दोनों लड़कियों ने पेड़ पर लटक कर आत्महत्या कर ली। उसके बाद पुलिस ने कार्रवाई की। तीन जो आरोपी थे, इन तीनों को, रामस्वरूप, रज्जू और संजू, इन तीनों को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद ऐसा लगा कि ये मामला अब ख़त्म है, लेकिन जो ईंट भट्टे का परिवार था वो लोग लगातार इस परिवार पर दबाव बना रहे थे कि मुकदमा वापस लो, और शायद इसी वजह से डरे हुए पिता ने आत्महत्या कर ली। और आत्महत्या के बाद अब पुलिस ने फिलहाल थाना प्रभारी को लाइन हाजिर कर दिया है। कुछ और गिरफ्तारियां होंगी जो लोग धमकी दे रहे थे, लेकिन एक परिवार के तीन लोग अब अपने जान से हाथ धो बैठे हैं। फिलहाल सरकार ये कह रही है कि हम सख्त कार्रवाई करेंगे, लेकिन जिस तरह की यह घटना हुई है, निश्चित तौर पे इस परिवार की जो भरपाई है वो तो फिलहाल नहीं हो सकती है। और हमीरपुर में पुलिस अब जो उस परिवार के आसपास की सुरक्षा है उसको भी बढ़ा रही है। साथ ही जो लोग जिन पर भी आरोप है, जो लोगों ने धमकी दी, जिन लोगों ने दबाव बनाया, उन सबको गिरफ्तार करके कार्रवाई करने की कोशिश कर रही है और ये सुनिश्चित कर रही है कि परिवार के अंदर जो डर है उस डर के आगे कोई और हादसा ना हो, ये इंश्योर करने की कोशिश हमीरपुर प्रशासन भी कर रहा है और इसकी निगरानी भी लखनऊ से की जा रही है। जी।
बहुत बहुत धन्यवाद इस जानकारी के लिए। आश्वासन भी मिले तो बहुत हो जाता है गरीब परिवार के लिए। बहरहाल आइए आगे बढ़ते हैं Des Ki Baat में और अब रुख पश्चिम बंगाल का करते हैं। पश्चिम बंगाल का संदेश खाली मुद्दा गरमाया रहा आज भी। एक तरफ बीजेपी की नेताओं को संदेश खाली जाने से रोका गया। बीजेपी महिला मोर्चा पुलिस द्वारा रोके जाने के बाद वहीं धरने पर बैठ गए। प्रधानमंत्री ने कल ही बारासात में रैली में ममता सरकार पर बलात्कारी को बचाने का आरोप लगाया था। तो दूसरी तरफ हम देख सकते हैं कोलकाता में ममता बनर्जी ने प्रो वुमन मार्च निकाला है। ममता बनर्जी ने कहा है कि कभी कभार पता नहीं चलता, लेकिन जब अन्याय के बारे में पता चलता है तो हम टीएमसी कार्यकर्ता को भी गिरफ्तार करने से हिचकते नहीं हैं। एक हथेली की सभी उंगलियां बराबर नहीं होती। बीजेपी कहती है बंगाल में महिलाएं शोषित हैं, लेकिन मेरी चुनौती है कि महिलाएं बंगाल में सबसे सुनिश्चित हैं और सुरक्षित हैं।
হতেই পারে, হাতের পাঁচটা আঙুল তো সমান নয়। কিছু কিছু জায়গায় অনেক সময় আমাদের নলেজে থাকে না। যদি কোনো কিছু অন্যায় হয়েও থাকে, সঙ্গে সঙ্গে আমাদের নলেজে আসলে আমরা সেটা অ্যাকশন নিই। এবং আমি তৃণমূল কংগ্রেস কর্মীদের গ্রেপ্তার করতে আমি কখনো কার্পণ্য বোধ করি না। কালকেও বিজেপি নেতারা বলে গেলেন এখানে নাকি মহিলারা সবচেয়ে বেশি নির্যাতিত হন। আমি চ্যালেঞ্জ করে বলছি, Bengal is the only place যেখানে মহিলারা সেফ এবং সেফেস্ট স্টেট। জিজ্ঞেস করুন, হাতরাস যখন চলছিল আপনারা কোথায় ছিলেন? हर तरह पिंटू बाबू को गुस्सा क्यों आता है बंगाल का ऊपर में, बंगाल का बेटी का ऊपर में? नारी सम्मान का बात करते हैं आप। आप लोगों ने আপনারা মহিলাদের সম্মানের কথা বলেন, সাক্ষী জলজ্যান্ত প্রমাণ একজন বক্সার আপনার পার্টির এমপি তাকে নির্যাতন করার পরেও তাকে বক্সিং বোর্ডের চেয়ারম্যান করে দিলেন, লজ্জা করে না? তারা মহিলা সম্মানের কথা বলেন।
जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटने के बाद पहली बार कश्मीर पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी। उन्होंने परिवारवाद को लेकर यहां पर तीखा हमला बोला। श्रीनगर के बख्शी स्टेडियम में प्रधानमंत्री ने कहा है कि एक जमाना था जब देश के जो कानून थे वो यहाँ लागू नहीं हो पाते थे, लेकिन वक्त ने करवट ली है और अब पूरे देश की योजनाओं का लाभ कश्मीर के लोगों तक भी पहुंच रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने विपक्ष पर तीखा हमला बोलते हुए कहा कि परिवारवादियों ने सालों तक 370 को लेकर कश्मीर के लोगों को गुमराह किया और उन्हें उनके अधिकारों से वंचित रखा।
परिवारवादी पार्टियों ने जम्मू कश्मीर के लोगों को दशकों तक इन अधिकारों से वंचित रखा। जम्मू कश्मीर में परिवारवाद और भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ी भुक्तभोगी रही है हमारी जे&के बैंक। इस बैंक को तबाह करने में यहां की पहले की सरकारों ने कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी थी। बैंक में अपने नाते रिश्तेदारों और भाई भतीजों को भरकर इन परिवारवादियों ने बैंक की कमर तोड़ दी थी। आप सभी के हजारों करोड़ रुपए डूब जाने का खतरा था। जे&के बैंक को बचाने के लिए हमारी सरकार ने एक के बाद एक रिफॉर्म किए।
उधर कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा आज राजस्थान पहुंच गई है। राहुल गांधी ने रतलाम के सैलाना से बांसवाड़ा खुली जीप में वो पहुंचे। बांसवाड़ा में राहुल गांधी ने नौकरियों का दाव चला।
उद्योगपति अरबपति थे। अगर राम
उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकार आने पर 30 लाख सरकारी नौकरियां भरी जाएंगी, पेपर लीक से मुक्ति के लिए सख्त कानून बनाएंगे और करोड़ों युवाओं का भविष्य खराब होने से रोकेंगे।
एक गरीब नहीं था। आज मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि हिंदुस्तान के युवाओं के लिए, आदिवासी युवाओं के लिए, पिछड़े वर्ग, दलित, गरीब, जनरल कास्ट के युवाओं के लिए कांग्रेस पार्टी क्या करने जा रही है। सबसे पहला कदम हमने गिनती की है, हिंदुस्तान में 30 लाख सरकारी वैकेंसीज हैं। सरकार में आने के एकदम बाद हमारा पहला काम होगा कि 90 परसेंट को 30 लाख सरकारी नौकरियां हम दे देंगे। दूसरा ऐतिहासिक काम, हम मनरेगा प्रोग्राम लाए थे, रोजगार का अधिकार, लाखों लोगों को फायदा हुआ, अधिकार दिया हमने। वैसे ही हम हिंदुस्तान के युवाओं को, सब युवाओं को अप्रेंटिसशिप का अधिकार देने जा रहे हैं।
और Des Ki Baat में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि आज रात देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से खास बातचीत देखिए संजय पुगलिया ने की है NDTV India पर। Association for Democratic Reforms ADR ने आज सुप्रीम कोर्ट में एसबीआई के खिलाफ अवमानना याचिका दायर की है। सुप्रीम कोर्ट ने 15 फरवरी को चुनावी बॉन्ड योजना पर रोक लगा दी थी और स्टेट बैंक को 6 मार्च तक चुनाव आयोग को इलेक्टोरल बॉन्ड्स की जानकारी देने के आदेश दिए थे। लेकिन अब स्टेट बैंक ने सुप्रीम कोर्ट से 30 जून तक का समय मांगा है। एडीआर ने अपनी याचिका में कहा है कि 30 जून तक की मोहलत मांगना इस प्रक्रिया की पारदर्शिता पर सवाल उठाता है। और इस पर अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी आशीष भार्गव। आशीष, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण कदम है, खासतौर से आगामी लोकसभा चुनावों से पहले।
इलेक्टोरल बॉन्ड मामले में एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट में कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है। एक तरफ एसबीआई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल करके वक्त और मांगा है। सारा जो डेटा है जो इलेक्टोरल बॉन्ड का, वो चुनाव आयोग को देने के लिए और वक्त मांगा है और कहा है कि 30 जून तक का ये समय दिया जाए। ये समय सीमा जो है वो 6 मार्च को ख़त्म हो गई है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया तमाम जो डेटा है, तमाम ब्यौरा जो किसने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे, किस पार्टी को दिए, कितना कितनी ये राशि थी, ये तमाम चीज़ें का जो ब्यौरा है वो चुनाव आयोग को 6 मार्च तक दे और 13 मार्च तक चुनाव आयोग जो है इसे सार्वजनिक करे। लेकिन यहाँ पर स्टेट बैंक ने कहा है कि उसे अभी दिक्कतें हैं, इतनी जल्दी ये नहीं हो सकता क्योंकि बड़े गोपनीय तरीके से ये चीज़ें रखी गई हैं और इनको डिकोड करने में वक्त लगेगा, सारा डेटा इकट्ठे करने में वक्त लगेगा, इसलिए 30 जून तक का समय दे दिया जाए। लेकिन एडीआर जो संगठन है वो भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है और सुप्रीम कोर्ट में अवमानना याचिका दाखिल की और कहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बनता है, क्योंकि 6 मार्च बीत चुकी है और उसने सारा डेटा जो है वो नहीं दिया है चुनाव आयोग को। एडीआर ने प्रशांत भूषण जो उनकी तरफ से अपीयर हुई, ये भी कहा कि इस मामले में उनकी याचिका पर भी सुप्रीम कोर्ट साथ ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की याचिका पर सुनवाई करे, क्योंकि 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में ये सुनवाई हो सकती है, ऐसा स्टेटस बता रहा है। ऐसे सुप्रीम कोर्ट में सीजेआई ने कहा है कि वो इस पर विचार करेंगे। एक अहम मामला है क्योंकि यहाँ एडीआर कह रहे हैं कि जानबूझकर लोकसभा चुनाव को तक ये डाटा देने से बच रहा है एसबीआई। एसबीआई के पास सारे संसाधन हैं, लाखों कर्मचारी भी हैं, वो ये कहकर नहीं बच सकता कि उसको ये सब डिकोड करने में टाइम लगेगा, डेटा इकट्ठा करने में टाइम लगेगा, क्योंकि पहले से ही तमाम व्यवस्था यहाँ पर है। उन्होंने ये भी कहा है कि जानबूझकर अवमानना का ये मामला बनता है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट इसमें अवमानना की कार्रवाई एसबीआई के खिलाफ शुरू करे। तो 11 मार्च को इस मामले में एक अहम सुनवाई हो सकती है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट आगे क्या वक्त देगा एसबीआई को, वक्त नहीं देगा या कुछ वक्त और देगा, ये तमाम चीज़ों पर सुनवाई होगी, सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा और एडीआर की, की अवमानना याचिका पर भी विचार होगा। तो काफ़ी अहम ये मामला है जिसमें अब सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर ये कानूनी लड़ाई पहुंची है। नई दिल्ली से आशीष भार्गव, NDTV India.
गुजरात में एक शख्स अपनी हाइट की वजह से अपने सपने को पूरा नहीं कर पा रहा था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे और सपना पूरा कर ही दम लिया। हम बात करें डॉक्टर गणेश बरैया की। उनकी हाइट तीन फुट है, जिसके चलते उन्हें डॉक्टर बनने से रोक दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद 2019 में उन्होंने एमबीबीएस में एडमिशन लिया और अब पढ़ाई पूरी के बाद वे भावनगर के सरकारी अस्पताल में इंटर्न के तौर पर काम कर रहे हैं।